Fishing Village में आपका स्वागत है आज हम आपको Lofoten Islands, नौर्वे में ले जाएंगे यदि आप नौर्वे के कुछ सबसे खुबसूरत परिद्रश्य देखना चाहते हैं तो आप Lofoten की आत्रा में गलत नहीं हो सकते Lofoten गवीप नौर्वे के सबसे आश्चर्य जनक्षेत्रों में से एक है यह वह जगह है जहां राजसी पहार शांदार धन से सफेद रेतीले समुद्र तटों से मिलते हैं मचली पकड़ने के गाव समुद्र तटों को डॉट करते हैं और लंबी पैदल यात्रा के रास्ते यूरोप में कुछ सबसे लुभावनी परिद्रिश्यों के माध्यम से अपना रास्ता पार करते हैं मच्य पालन लोफोटेन के एतिहास की केंद्रिय विशेश्ता है सैकड़ों वर्षों से लाखों कॉड हर साल स्पॉन करने के लिए बैरंट सीसे लोफोटेन की यात्रा करते रहे हैं नौवीजियन और बैरंट सीस में पकड़ी गई सभी मच्यलियों में से लगभग सत्तर प्रतिशत लोफोटेन वीप के आसपास के पानी को प्रजनन स्थल की रूप में उप्योग करती हैं नौवेज समुली, फ्योद्स, जीलो और परवत चोटियों के नीचे चमकीली नदियों के साथ मच्यली पकड़ने के पानी में सम्रिध हैं प्राउट, पच और पाइक यहां सबसे आम मीठे पानी की मच्छली की प्रजातियां हैं जब की कॉट, पोलक, मकेरल, हेडॉक और हलिबूट सभी हमारे खारे पानी में मच्छली पकड़ने में पाए जाते हैं लोफोटेन लंबी पैदल यात्रा, चढ़ाई, मच्छी पकड़ने, कयाकिंग, स्कीन, आक्टिक सफिंग, कर्मियों और सर्डियों में और साइक चलाने के लिए एक मक्का है वहां के परिटन दृश्य में बहुत ही युवाख हिजाब है, जिसमें बहुत सारे बजट आवास हैं, और यहां तक लक्चरी आवास भी रोमांच चाहने वालों के लिए बजार में हैं सुन्दर प्राकृतिक घटनाओं, फ्योद्स और मच्छी पकड़ने के अलावा, लोफोटन पहार प्रेमियों के लिए भी एक एल्डो रेडो है लोफोटन और ओरल ओर्वल के ठीक नीचे स्थित है, प्रकाश की एक बैल चोगू चुम्बकिया ध्रोगों को घेती है और उत्तरी रोशनी को देखने की दुनिया में कुछ बहतरी मौके प्रदान करती है लोफोटन पहुचने के लिए हवाई यात्रा सबसे अच्छा तरीका है लोफोटन पहुचने की यात्रा का सबसे अच्छा समय दिसंबर और जन्वरी के बाहर का कोई भी समय है जब सूरज बिलकुल नहीं उपता है इन अंधीरी दिनों के दोनों और का कैलेंडर सर्दियों में नौडन लाइट्स वसंत में और का स्पोटिंग और गर्मियों और शरद रितु में उत्प्रिश्ट लंबी पैदल यात्रा और बाइकिंग से भरफूर व्यवहाद प्रदान करता है आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारे सभी वीडियो देखें